दोस्तों इस वीडियो में हम रिपेर करेंगे TG 113 Bluetooth स्पीकर को नमश्कार दोस्तों मेरे नाम है अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल अशोक अटेक तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों में हम इसो करेंगे तोस्तों में हम चलिए था चैनल और आप जता पका समय है दोस्तों जैसा कि आपने देखा इस स्पीकर में फाल्ट ये है कि तेज आवाज पर इसका सांट रुक रुक कर आता है मेरे एक वीवर ने भी मेरे पास एक वीडियो बना कर भेजी अपने स्पीकर की उसमें भी लगवग यही फाल्ट है तो ये वीडियो उनके लिए भी है तो चलिए दोस्तों देखते है क्या है इसका सॉलुशन दोस्तों पहली नजर में ये फाल्ट ऐसा लगता है जैसे ज्यादा साउंड करने पर बैटरी की वोल्टेज कम पड़ जाते हों लेकिन ऐसा होगा नहीं क्योंकि वैसे केस में बैटरी की वोल्टेज कम पड़ते ही स्पीकर शट्डाउन हो जाएगा फिर भी हम एक पर वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि अग्यों कि अग्यों कि अग्यों कि अग्यों कि दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं वोल्टेज कुछ खास कम नहीं हो रहे हैं यह 4.2 यह 4.1 वोल्ट के असपास है जबकि यह स्पीकर 2.8 वोल्ट तक भी सही काम करता है इसका मतलब वोल्टेज की प्रोब्लम तो नहीं है दोस्तों इसके बाद यह फोल्ट लगता है साउंड अम्प्लिफियर आइसी का तो पहले आइसी के सारे वोल्टेज चेक कर लेते हैं दोस्तों वोल्टेज तो सारे सही हैं फिर क्या मसला हो सकता है देखिए दोस्तों जैसे ही मैंने एक स्पीकर का कनेक्शन हटाया वैसे ही दूसरा स्पीकर सही बजने लगा ओके इस वाले को एक पर इधर लगाते हैं यह स्पीकर दोनों शो किट में सही बज रहा है लेकिन दूसरे को लगाते ही आवाज रुकने लगती है तो क्या इसका दूसरा स्पीकर शोट है एक पर सिर्फ दूसरे को ही लगा कर देखते हैं ओके अकेला तो यह सेकंड वाला भी स्पीकर ठीक बज रहा है एक बार सिंगल स्पीकर पर ही आउन ओफ करके देखते हैं जी हाँ देखा अपने आवाज बिल्कुल नहीं कटी एक बार फिर दोनों स्पीकर को कनेक्ट करके ओन करके देखते हैं देखा दोस्तो फिर से आवाज अटकने लगी तो क्या आईसी दोनों स्पीकर का लोड नहीं उठा पा रही है दोस्तो यह किलियर करने के लिए मेरे पास एक दूसरा सर्किट बोर्ड है हम इसमें से ऐसी चेंज करके देखेंगे अबस्तों करके देखेंगे झाल झाल लीजे आइसी चेंज हो गई अब इसको टेस्ट करते हैं नहीं दोस्तों कोई फाइदा नहीं हुआ आवाज अभी भी अटक रही है अब क्या अभी सिर्फ प्लूटूट आइसी बची है इसको भी चेंज करके देख लेते हैं अब इसको टेस्ट करते हैं अब इसको बच्च करते हैं अब बच्च करते हैं अभी प्लूटूट आवाज वेड़ा करते हैं ऑटक रहीं हो गगी हैं अब इसको टेस्ट करते हैं इसने उपर लान पट्टी है, वोगो पिल्वाम पिलिष्ट है. अब फिर से टेस्ट करते हैं, नहीं दोस्तों, अब भी आवाज कट रही है, दोस्तों आप तो बस ये छोटे-छोटे कैपिस्टर ही बचे हुए हैं, इन्हीं को टेस्ट करना होगा, दोस्तों ये कैपिस्टर तो सारे ठीक हैं, लेकिन इनको टेस्ट करते वक्त मैंने ध्यान दिया, कि इस बोड में कोई भी में फिल्टर कैपिस्टर नहीं है, बस दो छोटे छोटे कैपिस्टर लगाए हैं एक यहाँ पर और एक यहाँ पर यह बहुत ही छोटे हैं तो इनकी value भी काफी कम होगी तो मैंने यह कैपिस्टर negative और positive के बीच में touch करके देखा तो वाज सही आने लगी दोस्तों यह filter कैपिस्टर 100MFD से लेके 470MFD तक कोई भी चलेगा और इसकी voltage होनी चाहिए 10V से लेके 25V तक अगर इस तरह का बड़ा कैपिस्टर लगाना possible नहीं हो तो आप 5V पर चलने वाला कोई भी पुराना board ले और उसके negative और positive के बीच जो भी बड़ा सा SMT कैपिस्टर लगा हो उसका use कर सकते हैं जैसे मेरे पास यह एक खराब USB board है इसमें यहाँ पर देखिए यह SMT कैपिस्टर positive और negative के बीच में लगा है तो हम इसी को निकाल कर use करेंगे यह देखिए यह मैंने battery के connector पर ही negative और positive के बीच में के पिस्टर लगाया है चलिए अब इसको test कर लेते हैं और प्रूटूस मोट तो देखा दोस्तों अब आवाज नहीं रुक रही है प्रूटूस मोट प्लुटूस मोट प्लुटूस मोट तो देखा दोस्तो अब आवाज नहीं रुक रही है दोस्तो ये फोल्ट कंपनी ने खुदी क्रियेट किया हुआ है सिर्फ कोस्ट कटिंग के चक्कर में या तो पार्ट कम लगा रहे हैं या उनकी जगां कम वैल्यू के सस्ते पार्ट यूज कर रहे हैं जिस स्पीकर को मैंने ठीक करके दिखाया यह बिल्कुल न्यू पीस है इसमें नए में ही यह प्रोब्लम थी कर दो प्रोब्लम थी यूज कर दो बिल्कुल पार्ट झाल कर दो कि यह खो पार्ट प्रोब्लम थी यह बिल्कुल दोस्तो इस वीडियो में मैंने इस fault के बारे में हर संभव solution बताया है बाकि आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़े इसलिए आप सबसे पहले capacitor ही लगा कर देख लें हो सकता है आपका ये fault इतने से ही ठीक हो जाए अगर आपको SMD capacitor ना मिल पाए तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि normal capacitor भी इसमें लगा सकते है ये देखिए यहाँ पर लगा हुए इसका charging diode charging jack से सीधी supply इसके anode पर जाती है फिर cathode से होते हुए पूरे circuit में जाती है तो आपको capacitor लगाना है इसके cathode से ground पर तो इसकी positive वाली लग हम diode के cathode पर solder करेंगे अब इसकी दूसरी वाली लग थोड़ी छोटी है तो ground तक नहीं पहुँच सकती इसके लिए हम एक छोटी सी wire connect करेंगे इसमें तो इस तरह से आप normal capacitor भी इसमें लगा सकते हैं उमीद करता हूँ दोस्तो ये वीडियो आपके लिए helpful रहेगी अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको like और share जरूर करें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe करें और साथी साथ bell icon भी दबाएं ताकि आने वाले समय में मैं जो भी वीडियो अप्लोड करूं उसकी notification आपको सबसे पहले मिल सके अच्छा दोस्तों अगली वीडियो में आप से फिर से मुलाकात होगी तब तक के लिए जै हिंद बंदे मात्रम